हेलो विर्ण कैसो आप सब आप यू अलर विल तो इस्टुरेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एक्स्ट्रेक्शन ऑफ कॉपर्ष ओक्साइड आईरन को तो हमने देख दिया था एक्स्ट्रेक्शन ऑफ आईरन तो ब्लास्ट फणिस में वो सब आप उसको एक बार द तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे क्या करेंगे कि कॉनसेंट करेंगे जो कि हम फ्रोट फ्लोटिंग nerd से करते हैं वह मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है ठीक है तो उसका लिंक description आपको मिल जाएगा ठीक तो concentrate करते हैं, concentrate करने का मतलब क्या, जैसे नलाना दुलाना होता है, ठीक है, साफ करना उसको होता है, ठीक, तो इसको हमने साफ के concentrate किया, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी roasting करेंगे ठीक, river battery finance में इसको roast करेंगे, ठीक है इसका oxide बनाएंगे, तो plus O2, oxygen की presence में इसको क्या करेंगे, heat करेंगे, तो हमें क्या मिल लाएगा, Cu2O plus SO2, SO2 कैस क्या होगी, उड़ जाएगी, ठीक है, तो इसको हम balance करेंगे, ये 2 होगा, ये इदर 3, ये 2, और ये भी 2, ठीक, तो हमारे पास यहाँ पे क्या मिला, इसका oxide ये हमें मिल गया, और ये gas उड़ जाएगी, तो cuprous oxide वो हमें मिल चुका है, Cu2O ठीक, अब देखो, यहाँ ग्राफ में देखो, formation of copper oxide, cuprous oxide कहां है, ये देखो, और जो हमारे पास carbon के oxide है, वो कहां-कहां बन रहे हैं, देखो, एक line तो ये है, एक line ये नीचे है, और एक line ये है, ठीक, सारी lines इसके नीचे है, किसके, Cu2O के नीचे है, इसका मतलब, इसको coke, carbon भी क्या कर सकता है, reduce कर सकता है, और अपना CO भी इसको reduce कर सकता है, समझ में बात आ रही है, ठीक है, और इसको सबसे जो सही temperature होता है, ठीक, अगर इसकी अच्छे से इसको reduce करना है, तो वो 600, 500, 600 Kelvin पर हम करते हैं, या उससे अब अब, ओके, तो इसको reduce करेंगे, देखो reduce तो किसी भी metal से भी हो जाएगा, ये, ZN से, ये आपको पहले भी पढ़ा रखा है, सबस्ते की दरफ जाएंगे, तो अब हम देखो, कारवन से करता है, ठीक है, ये कारवन से करता है, तो ये हमारे पास, 2 Cu प्लस Cu, तो यहाँ पर हमारे पास, ये मिल गया, और ये gas है, ये उड़ जाएगी, समाझ में आए बात, ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, एक्स्ट्रेक्ट कर दिया, कॉपर को, कॉपर सल्फाइट से, बट एक्चॉल में क्या होता है, ये कॉपर सल्फाइट है न, उससे हम कॉपर को एक्स्ट्रेक्ट नहीं करते हैं, जो हमारे पास सबसे ज्यादा, maximum amount of copper जो पाए जाता है वो किस ओर में पाए जाता है copper pyrite किस में पाए जाता है copper pyrite Cu Fe S2 इसमें पाए जाता है तो इसी सी क्या करते है copper को extract करते हैं अभी ऐसा माँ सोचना है NCRT में नहीं है NCRT में सारी reactions उपर नीचे लिखिए हैं वो confused जाओगे ठीक से इसलिए मैं आपको pattern wise समझाओँगा ठीक है step to step ताकि वो reactions भी आपकी अच्छे से समझ में आ जाए कि वो reactions आई कहां से ओके ठीक ज़्यादा confused नहीं करूँगा एकी reaction होगी जो extra reaction होगी है तो देखो हम क्या करते हैं सबसे पहले क्या करते हैं इसको floating method से क्या करते हैं concentrate करते हैं जो की पहले भी पढ़ाया है उसके बात क्या करते हैं इसको हम क्या करते हैं river battery finance में डालते हैं river battery finance में डालते हैं और इसकी क्या करते हैं roasting करते हैं oxygen की presence में कि क्यू प्रस सल्फाइड हमारे पास आएगा क्यू प्रस और यह क्या यहां पर सल्फार है तो क्यू प्रस सल्फाइड हमारे पास आएगा Cu2S और क्या आएगा Ferrous Sulfide आएगा FeS FeS ठीक है इन दोनों के Sulfide तो आ नहीं थे साथ में क्या होगा SO2 gas यहां से ओड़ जाएगी अगर हम इसको balance करते तो यहां 2 करेंगे और यहां 2 करेंगे यह balance हो गई है यह gas यहां से ओड़ जाएगी अब देखो हमें इसमें कर क्या रहे हम हमें copper को निकालना है extract करना है तो यह Fe क्या कर रहे है चलो यह S तो क्या होगा हम oxygen के साथ heat करके क्या कर देंगे यह S को उड़ा देंगे SO2 बनके उड़ जाएगी gas में बट इसको हटाना यह बदमास यहां पर इसको हटाना है में तो इसी को हटाने के लिए हम क्या कर रहे है इतने जतन कर रहे है इस Fe को हटाने के लिए तो हम क्या करते है इसके लिए river battery finance में कुछ मात्रा में silika डाल देते हैं ताकि slack बनके थोड़ा बहुत यह हट जाए ठीक है जैसे हमने blast finance में भी किया था तो क्या होता है जो oxygen है न यह कुछ Fe के साथ react कर जाता है देखो जैसे Fe plus O2 यह Fe O plus SO2 इसमें change हो जाता है Fe O बना जेता है ठीक है reaction balance करेंगे 2, 3 यह 2, यह 2 ठीक है कोई confuse मत होना है बस एक बार देख लो एक कान से सुनो दोसरे से निकाल लो बस देख लो यह Fe O बना ठीक अब हम क्या करता है जो Fe है न इसको हटाने के लिए silica डाल देते है थोड़ा बहुत silica डाल देते है ताकि slack बनके क्या हो जाए यह Fe थोड़ा बहुत Fe भार हो जाए तो Fe O है न Fe O silica डालते हैं Si O 2 तो Fe Si O 3 यह slack बनके उपर तैरता है क्या करता है उपर तैरता है और जो यह हमारे पास है cuprous sulfide और ferrous sulfide वो नीचे बैठता है और भारी होता है नीचे बैठता है तो यह हम उपर से slack को निकाल देता है ठीक है तो यही क्या होता है हमारा copper माटे होता है जिसमें कि यह बहुत ज्यादा मात्रा में होता है और यह कम मात्रा में होता है क्योंकि कुछ हमने यहाँ कम कर दिया na Fe तो ये बहुत ज़्यादा मात्र में क्यों है? क्योंकि हमने copper को ही अलग करना है, extract करना है, ओके? ये इतनी बात आई समझ में, अब हमारे पास ये क्या हुआ? ये copper माटे हुआ, इसको हम क्या कहेंगे? copper माटे, ठीक है? माटे, अब देखो, यहाँ SO2 गैस भी थी, ठीक है? यहाँ reaction में, अब देखो क्या होता है? अब इसको copper माटे को हम किस में डालते हैं? silica lined converter, silica lined converter, कुछ नहीं होता है, इसमें भी बस हम oxygen की presence में क्या करते हैं? heat करते हैं, इसके बारे में इतनी ज़्यादा पढ़ने की, या जानकारी इकटा करने की जरूत नहीं है, ठीक, बस जितना पढ़ा रहा हूं, उतना समझ लो, अब इसमें भी हम क्या करेंगे? heat इसको, और silica line converter है, इसका मतलब उसमें silica भी है, si o2 भी है, समझ में आरी यह बात, si o2 भी है, तो क्या होता है, जो यह fes है, fes है, ठीक है, converter में हम इसको heat करते हैं, oxygen की presence में, तो यह क्या होगा? सेम पहले जैसे होगा, जैसे पहली reaction थी, feo plus so2, ठीक है, balance करेंगे, यह है, यह है, रुप जाओ, रुप जाओ, यह 2 हो जाएगा, यह 3 हो जाएगा, और यह 2 हो जाएगा, ठीक है, बोक में दोको, जो last में 4-5 reactions है, वो अब आ रही हैं, ठीक, अब आएंगे, देखो, अब यहाँ पर यह है, तो feo, silika हमारे पास है, जो अभी reaction की थी, वैसे ही, और यह क्या हो जाएगा, फिर, slag बन जाएगा, feo, 3, यह slag हो गया हमारे पास, ठीक है, क्या हो गया, slag हो गया, अब देखो, हमारे पास क्या है, q प्रस sulfite है, q प्रस sulfite है, तो cu2s, ठीक है, यह q प्रस sulfite है, यह fes की तो हो गई, अब cu2s की, तो oxygen की परदेंस में यह भी heat हो रहा है, तो क्या होगा, यह हो जाएगा, q प्रस oxide बन जाएगा, फ्लस, यह SO2s, बैलेंस करो, यह 2 हो गया, यह 2 हो गया, और यह यहाँ 3 हो गया, और यह यहाँ 2 हो जाएगा, ठीक, यह हुआ, अब देखो, इसके साथ, फिर से यह react करता है, इसके साथ, फिर से यह react करता है, तो क्या होगा, इसको साथ कर लोँ, उपर कर लेता हूँ साथ, Cu2s प्लस Cu2o, यह हो गया, copper हमें मिल गया, और यह SO2, बैलेंस करो, यहाँ पर यह हो गया, 2, और यह हो गया, 2 to the 4, 5, 6, तो यह 6, copper 6, ठीक, तो यह हमारे पास copper आ गया, इसको कहते हैं, blistered copper, blistered copper, देखो, SO2 तो अभी उड़ गई है, gas उड़ गई है, ठीक है, copper नीचे रहेगा, और यह जो slag है, यह उपर आ जाएगा, तो उपर आएगा, तैरेगा, तो इसको हम बहार निकाल लेंगे, और यह हमारे पास copper आ जाएगा, तीक है, यह जैसे फुफुन्दे होते हैं, मतलब क्या कह सकते हैं, bubbles के रूप में बहार निकलते हैं, blistered बोलते हैं, तो इसलिए इसको हम क्या नाम देते हैं, blistered copper, तो आगे अच्छे समझ में, कोई confusion, अगर होगा, तो comment में लिखना, ठीक है, thank you,